इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, बात महाराष्ट्र की करते हैं, जहां पर बीजेपी नेता sana khan की डेथ मिस्ट्री की जिसे पुलिस ने सुलझाने का दावा किया है। बीजेपी नेता sana khan की मौत पर बड़ा खुलासा हुआ है। sana khan के पति ने ही उसकी हत्या की थी, पुलिस ये कह रही है, और सना के पति Amit को पुलिस ने पकड़ लिया है।
आरोपी Amit ने अपना जुर्म भी कबूल कर लिया है, यह पुलिस ने कहा है। यह वही तस्वीर है सना की। अब सना के पति ने ही हत्या कराई थी। आरोपी Amit जो पति है उसने अपना जुर्म भी कबूल कर लिया है। रजत जुड़ रहे हैं हमारे साथ इस खबर को विस्तार देने के लिए। रजत, पूरा मामला बताइए, कब पुलिस ने पूछताछ की और उसने अपने कबूलनामे में क्या कहा है?
जी, sana khan एक अगस्त की रात नागपुर से जबलपुर गई थी और उस समय यह बताया गया था कि उनका Amit Sahu जो जो कि उनका पति बताया जा रहा है उससे कुछ झगड़ा हुआ था और उसके बाद ही वह तुरंत जबलपुर पहुंची थी। दो अगस्त की सुबह जबलपुर पहुंचने के बाद जहां Amit Sahu जिस इलाके में रहता था, Amit Sahu के घर पर दोनों में कहा सुनी हुई और उसी झगड़े में Amit Sahu ने गुस्से में आकर sana khan के सिर पर लोहे के रॉड से वार किया था और जिसमें sana khan की मौत हो गई थी। उसके बाद से ही sana khan के फोन लगातार बंद थे। sana khan के परिवार वालों ने नागपुर में उनकी गुमशुदगी की तीन अगस्त को शिकायत दर्ज कराई थी और तभी से नागपुर पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई थी। वहां जबलपुर में Amit Sahu जो है वो दो अगस्त के बाद से ही लगातार फरार था। दो अगस्त की रात को वो अपने घर फिर पहुंचा था और वहां से sana khan की लाश को लेकर के दो और
जी।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर पुलिस ने खुलासा कर दिया है कि किस तरीके से विवाद के बाद यह हत्या कर दी गई।
तीन अगस्त की दरमियान की जो रात रात।
पत्रकारिता कोई इमोशन नहीं है, ना अपना कोई ज्ञान देना है और ना कोई विचार थोपना है। पत्रकारिता क्या है? पत्रकारिता का मतलब है सही जानकारी इकट्ठा करना और तथ्य बताना। पत्रकारिता आज जितने महत्वपूर्ण दौर में है, शायद पहले नहीं थी। इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जरूरत है, वो सच जो आपके हित को आगे रखे। इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा, ये आपका टाइम होगा।
जगविंदर पटियाल के साथ देखिए पब्लिक इंटरेस्ट सत्रह जुलाई से सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ ABP news पर। ABP news आपको रखे आगे।